Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Campus Placement के बारे में। जैसा कि आप लोग को पता है कि IGNOU में Campus Placement Cell है, जहां पे डिफरेंट कंपनीज आती है एंड Student को Campus Placement drive के द्वारा डिफरेंट तरह की जॉब ऑफर करती है। ना इस बार भी IGNOU की तरफ से Campus Placement drive चलाया जा रहा है Globiva कंपनी के लिए और इसका रजिस्ट्रेशन होगा, यानी कि जो इंटरव्यू होगा वो होगा 4 अगस्त 2022 को, यानी कि सिर्फ 5 दिन बाकी रह गए ना। इस वीडियो में हम लोग इस जॉब के बारे में और इस Campus Placement drive के बारे में डिटेल में बात करेंगे और मैं आप लोगों को अपना ओपिनियन भी बताना चाहूंगा कि कौन-कौन से Student को ये जॉब के लिए इंटरव्यू देना चाहिए या ये जॉब करना चाहिए और किसको नहीं करना चाहिए। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हर एक एक ट्रस्टेड Information पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। ना देखो, नॉर्मली आप लोग ये जो Campus Placement का नाम सुनते होंगे वो इंजीनियरिंग कॉलेज या एमबीए कॉलेज में सुनते होंगे कि इस इंजीनियरिंग कॉलेज में इतना Campus Placement हुआ, 100% Campus Placement वगैरह वगैरह। लेकिन IGNOU मात्र ऐसा ओपन यूनिवर्सिटी है जहां पे Campus Placement Cell भी है, जहां पे Student को जॉब ऑफर दिया जाता है थ्रू Campus Placement drive. ना इससे पहले भी बहुत सारी कंपनीज ने IGNOU के Campus Placement drive में हिस्सा लिया है, जैसे एक्सिस बैंक हो, कॉलेज देखो डॉट कॉम हो, Globiva हो या और भी अदर कंपनीज ने हिस्सा लिया है। इस बार जो Campus Placement drive चलाया जा रहा है Globiva, Globiva कंपनी के लिए, वो खास इसलिए बन जाता है क्योंकि इसमें I mean almost every Student of IGNOU participate कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो क्राइटेरिया रखा गया है वो ये रखा गया है कि आइदर अगर आप ग्रेजुएट होगे तब भी चलेगा या फिर Under Graduate यानी कि ग्रेजुएशन कर रहे होगे तब भी चलेगा। तो IGNOU में तो नॉर्मली Student ग्रेजुएशन ही कर रहे होते हैं या फिर मास्टर्स कर रहे होते हैं, तो जो मास्टर्स कर रहे हैं उन्होंने ऑलरेडी ग्रेजुएशन कर लिया हुआ है और जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं वो लोग भी एलिजिबल हैं। That means IGNOU के जितने भी Student हैं जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं या जिन्होंने ग्रेजुएशन कर लिया है वो सभी इस Campus Placement drive में हिस्सा लेने के लिए एलिजिबल हैं। लेकिन आपको अगर इस Campus Placement drive में हिस्सा लेना है तो आपको फिजिकली प्रेजेंट होना होगा IGNOU के मैदानगढ़ी Convention Centre में 4 अगस्त को, और रजिस्ट्रेशन करना होगा 9:30 बजे से 10:30 बजे के बीच में। उसके बाद से होगा प्री प्लेसमेंट टॉक, यानी कि आपको कंपनी के बारे में बताया जाएगा और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया जाएगा। ठीक है, तो ये डेट आप लोग याद रखना, 4 अगस्त को 9:30 बजे से 10:30 बजे के बीच में आपको रिपोर्टिंग करना है अगर जो भी Student को इस Campus Placement drive में हिस्सा लेना है तो। ठीक है, जो जॉब होगा वो किस तरह का जॉब होगा, वो होगा customer support, telesale, retention executive, backend, यानी कि आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होगा तो फिर आपको ये जॉब मिल जाएगा। जो नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट है वो Permanent है, यानी कि आपको बस 4 महीने या 5 महीने के लिए नहीं लिया जा रहा है। आपका जो नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट है वो Permanent है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कब तक ये जॉब करते हो। ठीक है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा वो आप लोग यहाँ से पढ़ सकते हो, लेकिन नॉर्मली मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ कि इस तरीके के जितने भी जॉब होते हैं उसमें नॉर्मली आपको बात ही करना होता है, आइदर कस्टमर से बात करना होता है या फिर क्लाइंट से बात करना होता है, यानी कि आपको एज अ टेली सेल्स के तौर पर ही काम करना होगा। और इससे पहले भी IGNOU की तरफ से जो भी Campus Placement drive चलाया गया था उन सब में यही पोजीशन ऑफर किए जाते हैं, यानी कि आइदर कस्टमर सपोर्ट या फिर सेल्स एग्जीक्यूटिव या फिर एज अ काउंसलर, ठीक है। और इन सभी जॉब में आपको बात ही करना पड़ता है, कम्युनिकेट ही करना पड़ता है, आइदर स्टूडेंट से या फिर कस्टमर से या फिर क्लाइंट से। तो उसी के बारे में आपको बताया गया कि जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका क्या क्या होगा, सिंपली आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो जो बात बताया गया कि कस्टमर सपोर्ट में आपको क्या क्या करना होगा, टेली सेल्स में क्या क्या करना होगा, रिटेंशन एग्जीक्यूटिव और बैक एंड, जिसमें आपको इंटरेस्ट है वो आप कर सकते हो। इन सब के बारे में यहाँ पे बताया हुआ है, आप सिंपली पढ़ सकते हो, नहीं समझ में आया तो मुझसे पूछ लेना, ठीक है। जो की स्किल होना चाहिए, जैसे मैंने बताया आप लोग को कि कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना चाहिए और आई मीन लिसनिंग स्किल होनी चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल, ये सभी पार्ट ही है उसी चीज़ का, बात करने आना चाहिए, बस सिंपल सी बात यही रख लो। इसके साथ साथ कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज होना चाहिए, ENGLISH और हिंदी में फ्लुएंसी होना चाहिए। जो सैलरी है वो है पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार पर मंथ और ये डिपेंड करेगा आपके इंटरव्यू के ऊपर, ठीक है। तो मिनिमम पंद्रह हज़ार सैलरी होगा आपका या मैक्सिमम पच्चीस हज़ार। वर्क एक्सपीरियंस अगर आप फ्रेशर हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हो या ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। एज है अठारह से सत्ताईस साल, जॉब लोकेशन यहाँ पे दे दिया गया है। करियर पाथ यानी कि अगर ये आप जॉब को ज्वाइन करते हो एज अ कस्टमर सपोर्ट या फिर सेल्स एग्जीक्यूटिव तो आपका करियर पाथ कहाँ तक जा सकता है, तो आप आगे फ्यूचर में सीनियर कस्टमर सपोर्ट एग्जीक्यूटिव बन सकते हो या फिर टीम लीडर बन सकते हो। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ईजी है, ग्रुप डिस्कशन एंड इंटरव्यू। तो इसमें नॉर्मली होता यह है, आपको एक टॉपिक दिया जाता है जिसपे आपको ग्रुप डिस्कशन करना है और नॉर्मली जो भी एचआर होते हैं वो यही देखते हैं कि आपका कम्युनिकेशन स्किल कैसा है। तो ग्रुप डिस्कशन में अगर आप क्लियर कर आपको एक टॉपिक दिया जाता है जिसपे आपको ग्रुप डिस्कशन करना है और नॉर्मली इसमें बस ये देखा जाता है कि आप किस तरीके से कम्युनिकेट कर पा रहे हो, आपका कम्युनिकेशन स्किल कैसा है। ग्रुप डिस्कशन का पार्ट आप क्लियर कर लेते हो, उसके बाद से होता है आपका इंटरव्यू, उसके बाद से सिलेक्शन हो जाता है। तो सिलेक्शन प्रोसेस ईजी है, बस ग्रुप डिस्कशन होगा, उसके बाद से इंटरव्यू, उसके बाद से आपका जॉब हो जाएगा। कोई भी एग्जाम नहीं देना है, कोई भी रिटन एग्जाम नहीं देना है। डॉक्यूमेंट में क्या क्या लेके जाना है, तो आपको अपना अपडेटेड सीवी का दो कॉपी लेके जाना होगा, IGNOU के आई कार्ड का दो कॉपी लेके जाना होगा, as a safe side government ID proof लेके चले जाना। अगर कोई डाउट हो तो ये नंबर जो दिया गया है यहाँ पे कॉल करके पूछ सकते हो। तो आप लोग को इस जॉब नोटिफिकेशन के बारे में सारा चीज़ समझ में आ गया कि कौन सा जॉब है, कितना सैलरी मिलेगा, कहाँ पे जॉब करना होगा वगैरह वगैरह। अगर आप लोग चाहें तो खुद से भी पढ़ सकते हो। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, pdf फाइल Telegram Channel पे अपलोड कर दिया गया है। कुछ दिन पहले ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था, लेकिन आ, मैं कुछ दिनों से कुछ वजह से वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रहा था, इसलिए मैंने आप लोग को नहीं बताया। लेकिन फिर भी अभी चार अगस्त को ये placement drive हो रहा है, तो अभी भी आपके पास पाँच दिन का टाइम है, तो अगर आप लोग चाहें तो अटेंड कर सकते हैं। ना सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि क्या आपको ये Campus Placement drive में हिस्सा लेना चाहिए या नहीं। तो देखो, जिसको भी जॉब की जरूरत है तो लोग डेफिनेटली अटेंड कर सकते हैं। सैलरी पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार के बीच में है और इतना जान लो कि आपको कम्युनिकेशन करना होगा, यानी कि बात करना होगा। तो अगर आप इस जॉब प्रोफाइल में इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग कर सकते हैं। लेकिन देखो, इस Campus Placement drive में दो बड़ा खामी मुझे दिखा। सबसे पहला तो ये कि ये Campus Placement जो ड्राइव कंडक्ट करवाया जा रहा है वो IGNOU के मैदानगढ़ी हेड कैंपस में ही कंडक्ट करवाया जा रहा है, यानी कि आपको फिजिकली वहाँ पे प्रेजेंट होना पड़ेगा। अब IGNOU के Student तो ऑल ओवर इंडिया में फैले हुए हैं, सबके लिए पॉसिबल है नहीं कि न्यू दिल्ली जाए और वहाँ पे आई मीन इस Campus Placement drive में हिस्सा ले पाए, क्योंकि वहाँ पे जाना पड़ेगा, रहना पड़ेगा and there are so many other issues, तो ये सबके लिए पॉसिबल है नहीं। तो अगर इसको ऑनलाइन वो लोग रखते ये Campus Placement drive को तो वो ज़्यादा अच्छा होता, Student ऑल ओवर इंडिया में कहीं से भी रजिस्ट्रेशन कर पाते और गूगल मीट से या जूम से या फिर स्काइप से इंटरव्यू दे पाते, तो वो ज़्यादा अच्छा होता, सभी Student पार्टिसिपेट भी कर पाते और अगर जॉब हो जाता तो वो लोग रिलोकेट कर लेते अगर उनका जॉब फिक्स हो जाता तो, ठीक है ना। तो ये खामी था। और दूसरा खामी ये है इसका डेट को लेकर, एग्जाम के बीच में ये चीज़ नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि एग्जाम चल रहे हैं आप लोग को पता है बाईस जुलाई से पाँच सितंबर के बीच में, और उसके बीच में Campus Placement drive चलाया जा रहा है, तो अब Student एग्जाम देंगे या फिर आई मीन जॉब इंटरव्यू के लिए जाएंगे, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा टाइमिंग का मुश्किल है, जिसकी वजह से काफ़ी Student को इशू हो सकता है। खैर मेरा ओपिनियन यही है कि जो भी Student दिल्ली या एनसीआर रीजन में रहते हैं और जिनका एग्जाम चार अगस्त के आसपास में नहीं है, वही इस Campus Placement को अटेंड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। बाकी अदर Student जिनका एग्जाम है तो उनके लिए मुश्किल होगा, क्योंकि जो ये Campus Placement drive चलता है वो थ्रू आउट द डे चलता है, बहुत टाइम लगता है, और अगर आपका एग्जाम रहेगा और इस बीच में अगर आप इतना वक्त जाया करोगे तो फिर आप लोग के लिए मुश्किल होगा। जो जॉब लोकेशन है वो भी मायने करता है कि आप लोग का जो जॉब लोकेशन होगा वो होगा हरियाणा गुड़गांव में, एंड ये Permanent JOB है, वहाँ से ऐसा नहीं होगा कि कहीं और पर आपका ट्रांसफर हो जाए, ठीक है। तो ये सारा चीज़ ध्यान में रखना, उसके बाद से ही आप लोग जाना अगर आप लोग चाहते हो तो। और बाकी अदर किसी Student को किसी चीज़ से कोई प्रॉब्लम नहीं है और वो जॉब करना ही चाहता है और इन सभी जॉब डिस्क्रिप्शन और डिटेल से सेटिस्फाइड है तो आप लोग अटेंड कर सकते हो, ठीक है। तो इट्स अप टू यू, आपको डिसीजन लेना है, मैंने सारा चीज़ आप लोग को बता दिया। तो यही सब था इस वीडियो में IGNOU की तरफ से जो Campus Placement drive चलाया जा रहा है Globiva कंपनी की तरफ से, उसके बारे में मैं आप लोग को डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये सभी डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगर आप AH Helpline channel पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video, have an awesome day, thank you so much.